नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 22 अगस्त, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। नवोदित और स्थापित कलाकारों के पास हजारों रुपए जीतने का सुनहरा मौका। बिहार में पहली बार देखा गया दुर्लभ Tytler's Leaf Warbler पक्षी। पंकज त्रिपाठी के पिता का हुआ निधन। Chandrayaan-2 ने Chandrayaan-3 का किया स्वागत। एशिया कप के लिए टीम इंडिया की हुई घोषणा। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Gramin Dak Sevak के पदों पर आवेदन की अंतिम तिथि नजदीक। भारतीय डाक विभाग की ओर से Gramin Dak Sevak के तीस हजार इकतालीस रिक्त पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसके लिए आवेदन की अंतिम तिथि 23 अगस्त 2023 तय की गई है। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने अभी तक इस भर्ती में शामिल होने के लिए आवेदन नहीं किया है, उनके पास बस कुछ ही घंटे का समय शेष है, इसलिए अभ्यर्थी जल्द से जल्द ऑनलाइन माध्यम से इस भर्ती के लिए फॉर्म भर सकते हैं। आवेदन पत्र भारतीय डाक विभाग के GDS application portal India post GDS online dot C E P T dot G O V dot in पर जाकर फॉर्म भर सकते हैं। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आवेदक को 10वीं पास होना अनिवार्य है और साथ ही आवेदक को स्थानीय भाषा का ज्ञान एवं कंप्यूटर और साइकिल चलाने का ज्ञान भी होना चाहिए। जातीय गणना पर अगली सुनवाई होगी इस दिन। बीते दिन सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस एस वी एन भट्टी की खंडपीठ के द्वारा बिहार में जातीय सर्वेक्षण मामले पर सुनवाई की गई। इस दौरान इस सुनवाई में सोलिसिटर जनरल उपस्थित रहे। उन्होंने कोर्ट से इस मामले पर हलफनामा दायर करने के लिए एक सप्ताह तक के समय की मांग की गई है, जिसे कोर्ट के द्वारा स्वीकार करते हुए उन्हें एक हफ्ते तक का समय दे दिया गया। ऐसे में इस मामले पर अगली सुनवाई 28 अगस्त 2023 को की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पूर्व patna हाई कोर्ट के द्वारा बिहार में जातीय सर्वेक्षण को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर लंबी सुनवाई कर फैसला सुरक्षित रखा गया था और फिर 1 अगस्त 2023 को patna हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ ने इस मामले पर फैसला राज्य सरकार के पक्ष में सुनाते हुए राज्य सरकार को जातीय सर्वेक्षण जारी रखने की अनुमति दे दी थी, जिसको लेकर इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई, जिस पर राज्य सरकार ने भी सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर कर कोर्ट से अनुरोध किया कि राज्य सरकार का पक्ष सुने बिना कोई आदेश पारित न किया जाए। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे एस एच बिहारी के बारे में। शमसूल हुदा बिहारी एस एच बिहारी एक भारतीय गीतकार और कवि थे, जिनका काम 20वीं सदी के उत्तरार्ध के दौरान व्यापक रूप से रिकॉर्ड किया गया और बॉलीवुड फिल्मों में इस्तेमाल किया गया। एस एच बिहारी को हिंदी और उर्दू में फिल्मों के लिए गीत लिखने के लिए जाना जाता है और वह बांग्ला से भी पारंगत थे। 1985 में गानों के बोल के साथ साथ एस एच बिहारी ने फिल्म प्यार झुकता नहीं की पटकथा भी लिखी। एस एच बिहारी ने कई फिल्मों में गीत लिखे, जिनके लिए ओ पी नैयर ने संगीत तैयार किया। 2006 में कवि, गीतकार और पटकथा लेखक जावेद अख्तर ने बिहार को एक रोल मॉडल के रूप में उद्धृत किया और उन्हें एक दिमाग हिला देने वाला कवि जिसे आज कोई याद नहीं करता के रूप में वर्णित किया। ऑल इंडिया रेडियो के विविध भारती चैनल पर एक रेडियो कार्यक्रम में संगीतकार ओपी नैयर ने कहा कि अपने दृष्टिकोण से वह एस एच Bihari को शायर ए आजम मानते हैं। नवोदित और स्थापित कलाकारों के पास हजारों रुपए जीतने का सुनहरा मौका। बिहार सरकार के कला संस्कृति एवं युवा विभाग के द्वारा बिहार कला पुरस्कार प्रदर्श कला अंतर्गत शास्त्रीय गायन के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने वाले नवोदित तथा स्थापित कलाकारों को पंडित राम चतुर मल्लिक पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। हालांकि इसके लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत नवोदित कलाकार की उम्र 15 से 40 वर्ष तक होनी चाहिए, तो वहीं स्थापित कलाकार की उम्र 40 वर्ष से ऊपर होनी चाहिए, परंतु एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अचीवमेंट की स्थिति में न्यूनतम आयु सीमा को छांट किया जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस सम्मान के तहत नवोदित कलाकार को पच्चीस हजार रुपए प्रतीक चिन्ह, अंग वस्त्र, शॉल, प्रशस्ति पत्र दिया जाता है, तो वहीं स्थापित कलाकार को इक्यावन हजार रुपए के साथ प्रतीक चिन्ह, अंग वस्त्र, शॉल और प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया जाता है। अगर आप भी इस पुरस्कार को पाने की पात्रता रखते हैं और आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन संबंधित अधिक जानकारी के लिए website H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash Y A C visit कर सकते हैं। Chandrayaan-2 ने Chandrayaan-3 का किया स्वागत। बहुत जल्द ही Chandrayaan-3 चांद पर लैंड हो रहा है। ऐसे में soft landing से पहले Chandrayaan-3 का स्वागत चांद की कक्षा में Chandrayaan-2 के ऑर्बिटर के द्वारा किया गया और दोनों के बीच संपर्क भी हुआ। बता दें कि इस बात की जानकारी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि Chandrayaan-3 मिशन स्वागत है दोस्त। Chandrayaan-2 ऑर्बिटर ने औपचारिक रूप से Chandrayaan-3 एलएम का स्वागत किया। दोनों के बीच दो तरफा संवाद स्थापित होता है। एमओएक्स के पास अब एलएम तक पहुंचने के लिए अधिक मार्ग है। बता दें कि लैंडिंग इवेंट का सीधा प्रसारण 5:20 बजे शुरू होगा। बिहार के सात NH इस साल तक होंगे पूरे। इस साल के अंत तक बिहार वासियों को सात NH का सौगात मिलने वाला है। बता दें कि निर्माण एजेंसी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस वर्ष बिहार की सात राष्ट्रीय राजमार्ग की परियोजनाएं हर हाल में पूरी हो जाएंगी, जिनमें पहली सड़क muzaffarpur दरभंगा NH सत्तावन, दूसरी परियोजना कन्हौली रामनगर patna रिंग रोड का हिस्सा है जो कि बिहटा के पास कन्हौली से प्रारंभ होकर रामनगर SH अठहत्तर तक बनेगा। तीसरी परियोजना पिपरा कोठी मोतिहारी रक्सौल सड़क भारत नेपाल को जोड़ने वाली मुख्य सड़क है। चौथी परियोजना बख्तियारपुर मोकामा सड़क, पांचवी परियोजना बख्तियारपुर रजौली सड़क, छठी परियोजना आरा मोहनिया और सातवीं परियोजना नरेनपुर purnea सड़क शामिल है। राशन कार्ड धारक 30 सितंबर तक करा ले ये काम। अगर आप भी उन उपभोक्ताओं में से हैं जो सरकारी अनाज का फायदा लेते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आपको अपना राशन कार्ड बचाने के लिए एक और मौका दिया गया है, जिसके तहत आप 30 सितंबर तक उपभोक्ता अपना आधार सीडिंग करा सकते हैं। लेकिन अगर 30 सितंबर तक भी यह काम नहीं किया जाता है तो फर्जी मानकर आपके राशन कार्ड को डिलीट कर दिया जाएगा, जिसके बाद सरकारी अनाज मिलना बंद हो जाएगा। बता दें कि इस संबंध में जिला आपूर्ति कार्यालय के द्वारा सभी एमओ को आदेश देते हुए कहा गया है कि अभियान चलाकर राशन कार्ड धारी उपभोक्ताओं का आधार सीडिंग कराएं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राशन कार्ड को डिलीट होने से बचाने के लिए संबंधित जिलावार या प्रखंड आपूर्ति शाखा में आवेदन के साथ आधार नंबर दे सकते हैं। इसके बाद डिजिटल साइट पर आधार नंबर अटैच हो जाएगा। बेगूसराय में इस दिन लगेगा रोजगार मेला। अगर आप भी बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो आपके लिए खुशखबरी है। बता दें कि बिहार के बेगूसराय के आईटीआई कैंपस में 25 अगस्त को बेरोजगार मेला आयोजन किया जा रहा है, जिसमें लगभग 400 युवाओं को निजी कंपनी में काम करने का मौका मिलेगा। इस रोजगार मेले में भाग लेने के इच्छुक अभ्यर्थी एनसीएस पोर्टल www.ncs.gov.in पर अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। बता दें कि रजिस्ट्रेशन करवाने की सुविधा जॉब कैंप पर भी उपलब्ध करवाई जाएगी। इसमें भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को अपना बायोडाटा, शैक्षणिक प्रमाण पत्र, रंगीन फोटो, आधार कार्ड एवं अन्य प्रमाण पत्र ले जाना जरूरी है। इस रोजगार मेला को लेकर यंग प्रोफेशनल अधिकारी पंकज कुमार के द्वारा बताया गया है कि रोजगार मेले से चयनित युवाओं को बिहार की राजधानी patna में प्रशिक्षण दिया जाएगा और फिर देश के किसी भी हिस्से में जाकर काम करने का मौका मिलेगा। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे जगन्नाथ मंदिर के बारे में। बोध गया में महाबोधि मंदिर से उत्तर में 25 फीट की दूरी पर स्थित जगन्नाथ मंदिर बिहार का प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है। मुख्य मंदिर में भगवान श्री कृष्ण, बलराम व देवी सुभद्रा की भव्य विग्रह मूर्तियां स्थापित है। इस मंदिर परिसर में राम जानकी मंदिर की भी स्थापना की गई है, जो नवनिर्मित है। मंदिर का मुख्य द्वार दक्षिण दिशा में और साथ ही यहाँ एक पीपल का पेड़ देखने को मिलेगा, जो काफी समय से मंदिर परिसर में है। प्राचीन परंपरा के अनुसार जगन्नाथ मंदिर में हर एक दिन दोपहर 12 बजे से 2 बजे के बीच महाप्रसाद का भगवान का भोग के बाद भक्तों के बीच वितरण होता है। इसमें रविवार से शुक्रवार तक चावल, दाल, सब्जी, पापड़ आदि और शनिवार को खिचड़ी का भोग बनता है। प्रत्येक वर्ष जून जुलाई के महीने में उड़ीसा स्थित जगन्नाथपुरी से रथ यात्रा के आरंभ के साथ बोध गया स्थित जगन्नाथ मंदिर से भी रथ यात्रा का भव्य आयोजन होता है। बिहार में पहली बार देखा गया दुर्लभ टाइटलर लीफ वार्बलर पक्षी। बिहार के अतिरिक्त प्रधान मुख्य वन संरक्षक और मुख्य वन्य जीव वार्डन पीके गुप्ता के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बिहार के भागलपुर जिले के बर्ड रिंगिंग स्टेशन सुंदरवन में तुलनात्मक रूप से लंबी और पतली चोंच वाला मध्यम आकार का दुर्लभ टाइटलर लीफ वार्बलर पक्षी देखा गया है। यह पहली बार है जब बिहार में इस पक्षी को देखा गया हो। बता दें कि यह एक संकटग्रस्त पक्षी है। पीके गुप्ता के द्वारा बताया गया कि इस पक्षी को अंतिम बार 7 अप्रैल अठारह सौ उनासी में इटावा और 18 फरवरी 2010 में गोरखपुर में देखा गया था। मालूम हो कि यह पक्षी पश्चिमी हिमालय, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में ऊंचाई पर प्रजनन करता है और सर्दी के दिनों में यह दक्षिणी भारत, खासकर पश्चिमी घाट और नीलगिरी में प्रवास करता है। उन्होंने कहा कि औसत समुद्र तल से बावन मीटर की ऊंचाई पर और बिहार में गंगा के मैदानी इलाकों में इस प्रजाति की उपस्थिति का पहला प्रमाणिक रिकॉर्ड है, इसलिए हम पक्षी की इस दुर्लभ प्रजाति के यहाँ उपस्थित से बहुत उत्साहित हैं।
पंकज त्रिपाठी के पिता का हुआ निधन। बिहार के लाल और बॉलीवुड एक्टर पंकज त्रिपाठी के पिता पंडित बनारस तिवारी का अंठानवे वर्ष में उनके पैतृक गांव बेलसंड में निधन हो गया है। बता दें कि पंकज त्रिपाठी अपने पिता से बहुत करीब थे, ऐसे में वो काफी दुख में है। मालूम हो कि पंकज त्रिपाठी अक्सर अपनी पिता की तस्वीर शेयर करते हैं, जिसमें वे अपने पिता के साथ खेतों में काम करते नजर आते हैं। शायद इसलिए उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि अगर आज वो एक्टर नहीं होते तो वो अपने गाँव में खेती बाड़ी कर रहे होते। भले ही पंकज त्रिपाठी मुंबई में रहते हो, लेकिन यह जमीन से बहुत जुड़े हुए अभिनेता हैं। वही कई बार अपने गांव, अपने परिवार और अपने घर की बात करते हुए देखे जाते हैं। मालूम हो कि पिछले दिनों पंकज त्रिपाठी की फिल्म ओह my God दो रिलीज हुई है, जो कि 100 करोड़ की क्लब में शामिल हो चुकी है। आज से पाई कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा का अंक पत्र और प्रमाण पत्र। अगर आप भी उन विद्यार्थियों में से हैं जो मैट्रिक कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा 2023 में भाग लिए थे, तो आप आज से अपने संबंधित स्कूल प्राचार्य डीईओ कार्यालय से अंक पत्र और औपबंधिक प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए सभी जिला शिक्षा कार्यालय में आज यानी कि 22 अगस्त से यह सुविधा दी जाएगी। वहीं बोर्ड की ओर से विद्यालय प्राचार्य को निर्देश दिया गया है कि जिन भी विद्यार्थियों का कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा का निर्धारित बकाया शुल्क जमा नहीं हुआ है या कम जमा किया गया है तो उन्हें 26 अगस्त तक का समय दिया जाए, ताकि वे इस बीच अपना बकाया शुल्क जमा कर सके। इसके बाद ही उन छात्रों का अंक पत्र और औपबंधिक पत्र भेजा जाएगा। इसलिए साथ ही अगर किसी छात्र के अंक पत्र या औपबंधिक पत्र में कोई गलती पाई जाती है तो तुरंत इसकी जानकारी बोर्ड को दी जाए। किस घर में कौन रह रहा है पता लगाएगी पुलिस। बीते दिन सोमवार को एडीजी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा दावा करते हुए कहा गया कि बिहार एक शांत और क्राइम कंट्रोल वाला राज्य है। इसी को देखते हुए राजधानी में प्रिवेंशन ऑफ क्राइम को लेकर कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाए गए हैं, जिसके तहत पुलिस के पास मौजूद 106 टाउन आउट पोस्ट को एक्टिवेट कर हर एरिया को क्राइम फ्री बनाने के लिए उन्हें जिम्मेदारी दी जाएगी, जिसके अंतर्गत यह टीम अपने इलाके में डोर टू डोर जाएंगे और सर्वे करेंगे, जिसमें टीम यह पता लगाएगी कि किस घर में कौन रह रहा है, कौन कहां जा रहा है, कौन किराएदार है, कहां का रहने वाला है। पुलिस की टीम अपने लोगों को जानने का काम करेगी और पहचानेगी। बता दें कि यह सर्वे अगले एक महीने में पूरा कर लिया जाएगा और फिर इसे अन्य शहरों में भी शुरू किया जाएगा। बिहार के कई जिलों में बारिश के आसार। बिहार में मौसम का मिजाज पूरी तरह से बदला हुआ है। बदलते हालात के बीच में अब इन दिनों तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। इन दिनों लोगों को उमस और गर्मी से काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। विभाग की तरफ से जारी अपडेट में यह बताया गया है कि आने वाले दिनों में प्रदेश में बारिश होने की संभावना है। बता दें कि मौसम विभाग की तरफ से 22 अगस्त को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तरी एवं दक्षिण पूर्वी भागों के जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना है। साथ ही पश्चिम चंपारण और kishanganj जिलों में एक या दो स्थानों में अति भारी बारिश की संभावना है। वहीं पूर्वी चंपारण, sheohar, sitamarhi, madhubani, supaul, अररिया, purnea, katihar और muzaffarpur जिलों के एक या दो स्थानों में भारी बारिश की संभावना है। मालूम हो कि विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार प्रदेश में आज से 26 अगस्त तक एक बार फिर से मानसून की सक्रियता बढ़ेगी।
पोषण पुनर्वास केंद्र अति कुपोषित बच्चों के लिए वरदान। बिहार सरकार के समाज कल्याण विभाग के द्वारा अति कुपोषित बच्चों के लिए पोषण पुनर्वास केंद्र की शुरुआत की गई है, जो कि राज्य के सभी जिलों में स्थापित है। समुदाय स्तर पर स्वास्थ्य तथा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा पाँच वर्ष तक के बच्चों की बीमारियों के लक्षण के आधार पर पोषण पुनर्वास केंद्र में इलाज के लिए भेजा जाता है। अतः अपने बच्चों की बीमारी की पहचान करवाकर रेफर किए जाने पर पोषण पुनर्वास केंद्र में इलाज के लिए जाएं। बता दें कि पोषण पुनर्वास केंद्र में रेफर किए जाने पर एम्बुलेंस द्वारा जिला अस्पताल पहुंचने के लिए 102 मुफ्त एम्बुलेंस सेवा का फ्री हेल्पलाइन नंबर 102 पर कॉल करके सुविधा प्राप्त किया जा सकता है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आप अपने निकटतम आंगनबाड़ी केंद्र, बाल विकास परियोजना कार्यालय, जिला प्रोग्राम कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं। नवंबर से धान खरीद के साथ ही शुरू होगी कुटाई। पिछले साल खरीदे गए धान से तैयार हुए चावल को अभी तक राज्य खाद्य निगम के गोदामों में जमा नहीं किया जा सका है। इसलिए इन बातों का ध्यान में रखते हुए सहकारिता विभाग और खाद्य आपूर्ति विभाग के द्वारा अभी से ही खरीफ 2023-24 में धान खरीद की तैयारी की शुरुआत कर दी गई है, जिससे कि किसानों को धान बेचने के लिए इंतजार न करना पड़े। वहीं किसान बिचौलिए की बजाय पैक्सों में धान बेच सके, इससे खरीद का लक्ष्य भी पूरा कर लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वैसे किसान जो धान बेचने के इच्छुक हैं वह एक सितंबर से सहकारिता विभाग की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। 15 अक्टूबर तक चावल मिलों की टैगिंग और चयन का काम पूरा कर लिया जाएगा और फिर 1 नवंबर से पैक्सो और व्यापार मंडलों के किसान धान बेच सकते हैं। इसी दिन से चावल मिलों की आपूर्ति के निर्देश भी मिलों को दिए जा रहे हैं। इस संबंध में सहकारिता विभाग की बैठक में मुहर लगाई जा चुकी है और साथ ही खाद्य आपूर्ति विभाग से भी सहमति दे दी गई है। अब जल्द इस संबंध में आदेश जारी किया जाएगा। 6000 मीटर की चढ़ाई कर निशु ने दिया नशा मुक्ति का संदेश। पूरे देश में भी बिहार के तर्ज पर शराबबंदी लागू हो, इसको लेकर बिहार के jamui की बेटी और एक पर्वतारोही नीशु सिंह के द्वारा एक मुहिम की शुरुआत की गई है, जिसके तहत वह लद्दाख के दो पर्वत 6218 मीटर ऊंचे माउंट जोजंको और पाँच मीटर ऊंचे कंगारू ला पास की चढ़ाई कर नशा मुक्ति का संदेश देने का काम कर रही है। उन्होंने इस दौरान लोगों से नशा छोड़ने की अपील की और साथ ही उनका इस अभियान में साथ देने की भी अपील की है। उन्होंने कहा कि पूरे देश में नशा समाप्त हो जाना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि निशु सिंह ने यह चढ़ाई अपनी टीम के साथ 8 अगस्त 2023 को शुरू की थी, जो कि 18 अगस्त 2023 तक चली। एक अक्टूबर से दो लाख से अधिक के सोने के गहने लेने के लिए ई वे बिल अनिवार्य। वरीय चार्टर्ड अकाउंटेंट और जीएसटी विशेषज्ञ मसिंद्र मसी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि एक अक्टूबर से दो लाख रुपए से अधिक कीमत वाले आभूषणों को राज्य के अंदर लाने या ले जाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक बिल यानी कि ई वे बिल होना अनिवार्य है। वहीं दो लाख रुपए से कम के आभूषणों के लिए ई वे बिल अनिवार्य नहीं होगा। बता दें कि उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यह पहली बार है जब केंद्र सरकार के द्वारा सोने चांदी जैसी कीमती धातुओं व रत्नों को ई वे बिल के दायरे में लाया गया है।
मालूम हो कि नया नियम ज्वेलर्स और कस्टमर्स दोनों पर लागू होगा। मसिंद्र मंसी के द्वारा यह स्पष्ट बताया गया है कि अगर कोई ज्वेलर मरम्मत कराने के लिए आभूषणों को लेकर जा रहा है तो उसे ई वे बिल की जरूरत होगी। वहीं अगर कोई व्यक्ति ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से सोने और चांदी के गहने खरीदते हैं तो इसके साथ विशेष नंबर जनरेट किया जाएगा और साथ ही ई वे बिल भी जनरेट होगा। अटल बिहारी वाजपेयी पार्क के नाम बदलने को लेकर तेज प्रताप यादव का बयान। बीते दिनों ऐसी खबर चल रही थी कि बिहार सरकार के पर्यावरण विभाग के मंत्री तेज प्रताप यादव के द्वारा बिहार की राजधानी patna के कंकड़बाग स्थित अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर संचालित एक पार्क के नाम को बदलकर कोकोनट पार्क रखा जा रहा है, जिसके बाद सरकार के इस फैसले को लेकर बीजेपी की ओर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से इस फैसले को वापस लेने की मांग भी की गई। लेकिन अब इस पर तेज प्रताप यादव के द्वारा बयान देते हुए कहा गया है कि सरकारी कागज पर उस पार्क का नाम कोकोनट पार्क ही है, उन्होंने कोई नाम नहीं बदला है, लेकिन भाजपा के लोग इसकी अफवाह फैला रहे हैं। उन्होंने कहा कि अभी वहां वह नहीं जा रहे, भाजपा के लोगों ने ही अटल पार्क का बोर्ड लगवाया होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहले इस पार्क का नाम कोकोनट पार्क ही था, लेकिन वर्ष 2018 में अटल बिहारी वाजपेयी के निधन के बाद स्थानीय लोगों के द्वारा इस पार्क के नाम को बदलकर अटल बिहारी वाजपेयी का नाम कर दिया गया। इंडिया और एनडीए को लेकर प्रशांत किशोर का बयान। जनसुराज पदयात्रा के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने बीते कुछ दिनों से चर्चा में रह रहे हैं। इंडिया और एनडीए गुट की पोल खोलते हुए उन्होंने कहा है कि इंडिया और एनडीए में दोनों साइड देखिए, 26 से 27 दल बैठते हैं, उसमें भी दो तिहाई दल ऐसे हैं जिनके एक भी सांसद नहीं है। ये तो संख्या गिनाने के लिए दलों की पड़ी पार्टी है और कर्मकांड है कि भैया सबको बैठा लीजिए। ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि ये राष्ट्रीय राजनीति को उलट पलट कर देंगे। बिहार का जहां तक सवाल है, दस बरस से एनडीए की सरकार है, दस बरस पहले भी बिहार देश का अट्ठाईसवां राज्य है, आज भी सबसे गरीब राज्य है। नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने के सपने पर तंज कसते हुए प्रशांत किशोर ने कहा कि नीतीश के पास बयालीस विधायक हैं और सोलह एमपी हैं, जो पिछले गठबंधन में वो जीते थे। इस बार कितना जीतेंगे ये बिहार के लोगों को हमसे बेहतर मालूम है। जब आपकी ताकत नहीं है, आपके दस सांसद नहीं है, तो आप देश की राजनीति में क्या भूमिका अदा कर सकते हैं। उन्होंने आगे कहा कि नीतीश कुमार के पास कुछ है नहीं, न दल है न इमेज बची है, तो किस आधार पर आपको कोई कुछ बनाएगा। एशिया कप के लिए टीम इंडिया की हुई घोषणा। बीते दिन बीसीसीआई की ओर से एशिया कप को लेकर टीम इंडिया की घोषणा कर दी गई है, जिसके तहत टीम की कमान रोहित शर्मा को सौंपी गई है, तो वहीं उपकप्तान के रूप में हार्दिक पांड्या को चुना गया है। वहीं इसके अलावा इस टीम में केएल राहुल और श्रेयस अय्यर की वापसी भी हो गई है। इसके अलावा युवा बल्लेबाज तिलक वर्मा को भी पहली बार एक दिवसीय प्रारूप के लिए टीम में जगह दी गई है। एशिया कप के लिए टीम में आयरलैंड के खिलाफ चल रही वर्तमान श्रृंखला में वापसी करने वाले तेज गेंदबाज प्रसिद्ध कृष्णा को भी शामिल किया गया है। विकेटकीपर बल्लेबाज संजू सैमसन को केएल राहुल के बैकअप के तौर पर टीम में शामिल किया गया है। वहीं इनके अलावा जिन खिलाड़ियों का चयन किया गया है उनमें शुभमन गिल, विराट कोहली, ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव, जसप्रीत बुमराह, रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज के नाम शामिल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एशिया कप 2023 की शुरुआत 30 अगस्त से होने वाली है, जबकि भारत का पहला मैच 4 सितंबर को नेपाल के खिलाफ खेला जाना है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोलह में तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई की स्थापना की। नेटाल भारतीय कांग्रेस की स्थापना महात्मा गांधी द्वारा अठारह सौ चौरानवे को की गई। भारत के पहले प्रवीण पायलट इंद्रलाल राय 1918 में प्रथम विश्व युद्ध के दौरान लंदन में जर्मनी के साथ हवाई लड़ाई में मारे गए। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ इक्कीस में विदेशी वस्त्रों की होली जलाई। राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी ने उन्नीस सौ उन्नासी में लोकसभा भंग की। राज्य सरकार ने उन्नीस सौ छियानवे में मद्रास का नाम बदलकर चेन्नई कर दिया। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा समान कार्य के लिए समान पारिश्रमिक की कार्य योजना उन्नीस सौ निन्यानवे को लागू हुई। मध्य प्रदेश सरकार ने 2008 में वनवासियों के लिए साधारण वन अपराध मामले और मुआवजा वसूली खत्म करने का निर्णय लिया। भारत के सुविख्यात कला मर्मज्ञ तथा चिंतक आनंद कुमार स्वामी का जन्म अठारह सौ सतहत्तर को हुआ था। फिल्म और रंगमंच अभिनेता, निर्देशक और नाटककार शंभू मित्रा का जन्म उन्नीस सौ पंद्रह को हुआ था। प्रसिद्ध कवि एवं नाटककार गिरिजा कुमार माथुर का जन्म 22 अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। हिंदी के प्रसिद्ध लेखक और व्यंग्यकार हरिशंकर परसाई का जन्म उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था। ग्यारहवीं लोकसभा के सदस्य इलियास आजमी का जन्म उन्नीस सौ चौंतीस को हुआ था। प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता और राजनीतिज्ञ चिरंजीवी का जन्म उन्नीस सौ पचपन को हुआ था। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग का निधन अठारह सौ अठारह को हुआ था। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित कन्नड़ भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार, आलोचक और शिक्षाविद यू आर अनंतमूर्ति का निधन दो हज़ार चौदह को हुआ था। वाइल्ड में आज हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि कथित रूप से भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र द्वारा जारी किए गए एक पत्र के माध्यम से प्राप्तकर्ता पर कई आरोप लगाए जा रहे हैं और पत्र का जवाब देने की भी मांग की जा रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। भारत सरकार के तहत किसी भी संस्था ने ऐसा कोई पत्र नहीं भेजा है। व्हाट्सएप में जल्द आपको मिलेगा कैप्शन एडिट फीचर। व्हाट्सएप में जल्द आप फोटो कैप्शन भी एडिट कर पाएंगे। कंपनी कैप्शन एडिट फीचर को रोल आउट कर रही है। फिलहाल ये अपडेट कुछ यूजर्स को मिल चुका है। इसके तहत आप फोटो के साथ शेयर किए गए कैप्शन को अलग 15 मिनट तक एडिट कर पाएंगे। अभी तक ऐप में केवल टेक्स्ट मैसेज को एडिट किया जा सकता था, लेकिन अब आप फोटो कैप्शन भी एडिट कर पाएंगे। ध्यान दें कि आप सिर्फ न फोटो कैप्शन को एडिट कर सकते हैं, बल्कि वीडियो, डॉक्यूमेंट और जीआईएफ का भी कैप्शन बदल सकते हैं। ये फीचर बड़े ही काम का रहने वाला है, क्योंकि इससे लोगों का समय बचेगा और वे सही मैसेज सामने वाले व्यक्ति तक कम समय में पहुंचा पाएंगे। इस बात का भी ध्यान रखें कि आप मैसेज केवल उसी डिवाइस से एडिट कर पाएंगे जिससे आपने उसे भेजा हो, यानी लिंक डिवाइस से आप फोटो कैप्शन को एडिट नहीं कर पाएंगे। ये अपडेट फेज मैनर में रिलीज हो रहा है, जो आपको जल्द मिलेगा।
सरकार ने जारी किए रोजगार के आंकड़े। एनसीएस पोर्टल के द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार 2017-18 में 26 प्रतिशत युवाओं को रोजगार मिला है, जो कि पिछले छह वर्षों में निबंधित बेरोजगारों में सबसे अधिक है। वहीं साल 2018-19 में 18 प्रतिशत, 2019-20 में 14 प्रतिशत, 2020-21 में 9.7 प्रतिशत, 2021-22 में 6.9 प्रतिशत और 2022-23 में तेईस दशमलव एक शून्य बेरोजगार लोगों को रोजगार मिला है, जबकि वर्ष 2023-24 में अब तक छब्बीस हजार आठ सौ तिरालीस बेरोजगारों को रोजगार मिल चुका है। बता दें कि विभाग के अनुसार जब से एनसीएस पोर्टल पर निबंधन की शुरुआत की गई है, तब से अब तक में बिहार से कुल नौ लाख तेईस हजार दो सौ सत्ताईस लोगों के द्वारा पंजीकरण कराया गया है, जिसमें जिसमें पुरुष बेरोजगारों की संख्या छह लाख बिरानवे हजार सात सौ एक है, तो वहीं महिला बेरोजगारों की संख्या दो लाख उनतीस हजार पाँच सौ अड़तीस है और एक सौ पचास ट्रांसजेंडर बेरोजगार शामिल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार में रोजगार देने के लिए केवल उनतालीस हजार दो सौ तिरासी कंपनियों के द्वारा ही अपना पंजीकरण कराया गया है, जबकि देश में यह संख्या नौ लाख उनतालीस हजार सात सौ छप्पन कंपनी शामिल है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar police, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कहां से दुनिया का पहला थ्री डी अग्निबाण रॉकेट लॉन्च किया जाएगा? Option A Chennai, option B Bangalore, option C Sriharikota, option D Jaisalmer. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी श्रीहरिकोटा। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य सरकार स्टार्टअप फेस्ट 2023 का आयोजन करेगी? Option A Assam, option B Bihar, option C Arunachal Pradesh, option D Madhya Pradesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए असम। अगला सवाल, हाल ही में कहां में देश का पहला three D printed post office खुला है? Option A Hyderabad, option B Bangalore, option C Tamil Nadu, option D Orissa. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बैंगलोर। अगला सवाल, बिहार का राज्य चिन्ह क्या है? ऑप्शन ए शेर, ऑप्शन बी मोर, ऑप्शन सी बोधि वृक्ष, ऑप्शन डी गॉड। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बोधि वृक्ष। अगला सवाल, बिहार का आर्थिक आधार क्या है? ऑप्शन ए खदान, ऑप्शन बी कृषि, ऑप्शन सी उद्योग, ऑप्शन डी पर्यटन।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कृषि। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद फहीम, नुन्नू गोलू कुमार, रंजीत मिश्रा, राम नबी मांझी, बिक्कू सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन, सचिन कुमार सुमन, जितेंद्र ठाकुर, नरेश ओडम, संजीव सिंह, मंटू कुमार, गौरव कुमार सिंह, करण सिंह मेहरा, अर्चना भारती, मोहम्मद सैफुल्लाह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में विलुप्त होने की कगार पर पहुंची पक्षी गौरैया दिखाई देती है या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।